संदीप कुमार शर्मा तकनीक मित्रों के साथ आज हम सीखेंगे कि क्या जैसे नोट पहचानने के लिए हम लोगों के पास बड़ी समस्या आती है आजकल। हालाँकि मुझे तो नहीं आती, मैं तो स्पर्श से ही पहचानता हूँ, किसी भी एप्लीकेशन का इस्तेमाल नहीं करता। लेकिन जिन लोगों को एप्लीकेशन इस्तेमाल करने की इच्छा है, जो चाहते हैं कि नहीं हम तो एप्लीकेशन से ही पहचानेंगे नोट को, तब तो फिर आपको वो एप्लीकेशन यूज़ कर सकते हैं आप। हम बात कर रहे हैं कि ऐसे ही एप्लीकेशन की, हम बात कर रहे हैं गूगल लुकआउट की, जिससे आप अपने नोट को पहचान सकते हैं। अच्छा है, सटीक है, कई बार थोड़ा लेट रिस्पॉन्स करता है, लेकिन ये पहचान जाता है, ज़्यादा इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए हम चेक करेंगे। वैसे आईडी प्रो में भी ऐसा ही फीचर है, ये वो भी करेंसी पहचान जाता है, लेकिन हम इस लुकआउट से इसका उपयोग करेंगे। लुकआउट को मैंने ऑन किया और अब हम टॉकबैक ऑन कर लेते हैं। टॉकबैक को मैंने ऑन कर लिया।
Talk back on.
यहाँ पर
Selected currency mode.
Currency mode, हमारा करेंसी मोड सेलेक्ट किया हुआ है और ऊपर यहाँ पर
Change currency. Indian rupee selected.
change currency, इस पर क्लिक करो। Indian Rupees है, इसमें डॉलर है और अलग अलग कुछ है, तो हम तो सिर्फ Indian rupees को चेक करेंगे।
Button.
यहाँ पर इसको रख देते हैं और अब देखते हैं क्या ये नोट पहचानता है क्या।
100 rupees.
ये देखिए, इसने सौ का नोट पहचान लिया एकदम सही से। अब एक दूसरा नोट मैं लेकर रखता हूँ यहाँ पर और फिर देखता हूँ इसको पहचानता है क्या।
50 rupees.
ये देखिए, इसने पचास का नोट भी पहचान लिया। चलिए, ये भी ठीक हुआ। अब हम इस नोट को देखते हैं क्या ये पहचानता है क्या। इसको यहाँ रखते हैं।
2000 rupees.
ओह, इसने गलत बता दिया। फिर से देखेंगे, इसको ऐसा रख ऐसा रख के देखते हैं ना।
500 rupees.
देखिए, बिल्कुल अब सही पहचान लिया इसने, है ना। और नोट क्या ये पन्ना पलट गया था इसका। एक नोट आपको सीधा रखना पड़ेगा तभी ये सही पहचानेगा, ठीक है। और अब एक ये नोट को देखते हैं क्या पहचानता है क्या। इसको देख लेते हैं। इसको थोड़ा सही रखता हूँ मैं ताकि आपको अब देखते हैं।
20 rupees.
देखिए, ये भी ट्वेंटी रुपीज़ पहचान लिया। आपको कैमरा को फ़ोन के इसके पास लाना पड़ेगा तो ये रुपए को पहचान जाएगा।
Back button.
तो आपको दूसरी कोई एप्लीकेशन जरूरत नहीं है।
Home. Cross DJ Pro.
Google, आप गूगल लुकआउट से भी नोट को पहचान सकते हैं, आराम से पहचान देता है। एक 500 के नोट में इसने कन्फ्यूज़न किया, वो इसलिए किया क्योंकि नोट का वो जो पर्चा है वो मुड़ गया था, तो इस करके हुआ। बाकी आप लुकआउट से इस तरह से करेंसी को पहचान सकते हैं, कोई दिक्कत आपको आएगी नहीं। लेकिन जहाँ तक मेरी पर्सनल सोच है, आपको अपनी, क्योंकि हम दृष्टिहीन है तो हमें अपनी स्पर्श शक्ति को पहचानने का प्रयास करना चाहिए, न कि ये किसी एप्लीकेशन का सहारा लेकर नोट को पहचानने की कोशिश करनी चाहिए। और आपको शुरू शुरू में अगर प्रॉब्लम होती है नोट पहचानने के लिए, तब फिर आप एप्लीकेशन का एक बार सहारा लें, बाद में न लें, क्योंकि नोट के प्रत्येक, जैसे सौ का नोट है और 500 का नोट है और ये 20 का नोट है या 50 का नोट है, सभी में कागज़ में फ़र्क है, मोटाई में फ़र्क है, कागज़ के लंबाई चौड़ाई में फ़र्क है, सभी कुछ फ़र्क है। तो हम क्यों नहीं पहचान पाते? मुझे पता नहीं ऐसा क्यों लगता है कि हम लोग आजकल अपनी स्पर्श शक्ति को खोते जा रहे हैं। तो इस पर भी एक मैं वीडियो बनाऊंगा कि हम बगैर किसी एप्लीकेशन के कैसे करेंसी पहचान सकते हैं। उस वीडियो को भी इंतज़ार कीजिएगा, इस वीडियो को देखिएगा, अपनी प्रतिक्रिया दीजिएगा। धन्यवाद।
Stop button. Windows.